दोस्तों नमस्कार, tech world Rahee चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आपको तो पता है कि मैं hard disk repair, data recover वगैरह करता हूं थोड़ा बहुत। तो मेरे पास चार हार्डडिस्क आई हैं जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें क्या-क्या दिक्कत आ रही है। तो सबसे पहले जो यहाँ पे सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू था तो इसको मैंने सही कर दिया है। तो यहाँ पे दो जो है सही हो गई है। और मैं बताना चाहूँगा, मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप अपना खुद से repair करना चाहते हैं या फिर रिकवर करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात बताना चाहूँगा कि आपको ध्यान से देखना है कि आपका हार्डडिस्क कहीं दबा तो नहीं है, प्रेस वगैरह तो नहीं हो गया, क्योंकि एक हार्डडिस्क में ये दब गया था ये वाला, तो इसको जो है समस्या आती है। इसके अंदर मैं बता देता हूँ क्या होता है। ये एक प्लेट होता है ये वाला, और उसके बाद क्या है कि एक प्लेट इतने बड़ी सीडी टाइप होती है जो कि बहुत ही क्लीन होता है, आप चेहरा भी उसमें आसानी से देख सकते हैं, बहुत अच्छा होता है वो, अच्छी क्वालिटी का होता है। तो उस सीडी में क्या होता है कि आपका डेटा सेव रहता है। अब सीडी ऐसे रखी रहती है, उसके ऊपर से जो हेड रीड करने वाला हेड होता है, इसके प्ले सीडी के ऊपर से घूमता है इस तरीके से, ऐसे ऐसे। तो जब वो रीड करता है तो अगर प्लेट ये दबा रहेगा ऊपर से तो उस पर दबाव बनेगा, और उसको दबाव बनेगा तो वो रुक जाएगा, मतलब घूमेगा नहीं, वहीं पे रुक जाएगा वो। तो इसी वजह से आपका जो है हार्डडिस्क करप्ट बता देता है और वो सही नहीं वर्क करता, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि आपको ध्यान से देखना है कि कहीं डैमेज वगैरह नहीं है। और एक चीज़ हमारे पास एक, बाकी तो मैंने repair कर दिया, यहाँ पे एक समस्या ये है कि यहाँ पे देखिए ये जो है थोड़ा सा कटा हुआ है। आपको ध्यान से देखना है कि इसके जो मोटर वाला केबिन होता है, ये मोटर का है घुमाने वाला, तो इसके मोटर में अगर आप देखेंगे ये ध्यान से तो थोड़ा सा मुझे हल्का सा स्क्रैच दिख रहा है, आपको शायद ना दिखे कैमरे में। तो यहाँ पे क्या है कि टोटल चार पिन होती हैं, तो चार पिन में एक पिन जो है यहाँ पे वो मुझे कटा दिख रहा है किसी कारण से, क्योंकि मैं जिसको जब कंप्यूटर में कनेक्ट कर रहा हूँ तो इसका मोटर जो है पूरी तरीके से अच्छे तरीके से सफिशेंट नहीं घूम पा रहा है। ये एक बार राउंड करता है, उसके बाद ये रुक जाता है, फिर राउंड करता है, फिर रुक जाता है। तो इसी वजह से ये ऐसा हो रहा है, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि मैंने इसको खोल के देख लिया, इसके अंदर जो थोड़ा डैमेज भी था, यहाँ पे देखो दबाव बन गया था, तो इसको मैंने वो सही कर दिया है। तो अभी हेड में प्रॉब्लम नहीं है, हेड रीड करेगा, बाकी हेड घिसा भी नहीं था, वो हेड सही था अपनी जगह पे। और इसको क्या है कि ये मैं चल के इसको repair करता हूँ और उसके बाद ये वर्क करता है कि नहीं करता है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो इसको मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप लोग जो ख़राब हार्डडिस्क होती है आप उसको फेंक देते हैं या फिर किसी को दे देते हैं, तो आप ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि हार्डडिस्क में बहुत सारी डेटा सेव रहता है। आप यकीन नहीं मानोगे, वन टी बी के हार्डडिस्क में मैंने छब्बीस टी बी जो है डेटा रिकवर किया है एक बार। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कितनी ज़्यादा, कितने दिनों तक का डेटा आपके हार्डडिस्क में रहता है। तो आपको हार्डडिस्क कभी किसी को देना नहीं है, ना तो बेचना है।
और आपका अगर दिक्कत हो जा रही है तो आपका डेटा कभी ख़राब नहीं होता, ये आप ध्यान रखिए, क्योंकि आपका डेटा तो सीडी में है। अगर सीडी ख़राब भी हो जा रहा है तो जैसे मेरे पास चार हार्ड डिस्क है तो आपका सीडी उखाड़ निकाल के इसमें लगा देंगे, आपका डेटा फिर से रिकवर कर देंगे। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हमारे पास बहुत से सॉफ्टवेयर भी होते हैं, जैसे डिस्क ड्रिल हो गया और भी है जो कि पेड सॉफ्टवेयर होते हैं जिससे हम डेटा रिकवर करते हैं। तो वो जो है थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है डेटा रिकवर करने का, और उसमें क्या होता है कि थोड़ा समस्या ये होती है कि उसमें समय बहुत ज़्यादा लगता है। एक चीज़ अगर हम डीप स्कैन करते हैं तो अगर वन टी बी का हार्ड डिस्क डीप स्कैन में लगा देंगे तो उसमें जो है आपके कॉन्फ़िगरेशन पे भी वो डिपेंड करता है फ़िलहाल, लेकिन आपका कितना कम मानिए कि सात से दस घंटे तो लग ही जाएंगे पूरा डेटा रिकवर करने में। तो इसीलिए डेटा रिकवर करना एक महंगा प्रोसेस होता है। आप कभी भी जाएंगे दुकान में या फिर किसी भी स्टोर में जाएंगे, कंप्यूटर इंजीनियर के पास जाएंगे, तो वो डेटा रिकवर करने का आपको हाई चार्ज करेगा, क्योंकि उसमें छांटना पड़ता है, बहुत सी फाइलें होती हैं, कौन रीडेबल है कौन रीडेबल नहीं है, उनको अलग करना पड़ता है, सेव करना पड़ता है, उसके लिए आपको अलग से लोकेशन देनी होती है। तो ये सब चीज़ें होती हैं डेटा रिकवरी में। अगर आपको भी कोई डेटा रिकवर कराना है, हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम है या फिर आपका कोई इंपॉर्टेंट डेटा फंस गया है जिसको आप रिकवर करना चाहते हैं, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं है कि आप वीडियो में कमेंट कर देंगे मैं नहीं देखूँगा। आप कमेंट कर देंगे तब भी आपका साम मैं बात कर लूँगा, या फिर जो चैनल पे जो ईमेल आईडी दिया गया है बिजनेस के लिए, आप उस पर आप मेल भी कर सकते हैं, मेल भी हमारे पास ही आएगा। तो चलिए इसको हम repair करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि ये रीड कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
तो दोस्तों अगर आप देख पा रहे हैं तो ये हार्ड डिस्क हमारा, तो इसमें क्या है कि अगर आप यहाँ से repair कर पा रहे हैं तो आप कीजिएगा, नहीं तो आप जो है इसको, नहीं तो आप इसको प्लेट को खोल के उसके बाद repair कीजिएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने थोड़ा सा आयरन रख दिया है जिससे ये सर्किट कंप्लीट हो गया है। तो अभी हम इसको जो है एक्सटर्नल हार्ड डिस्क में लगा के देखते हैं। हमारे पास इसका एक्सटर्नल केबल है, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। तो अभी मैं देख पा रहा हूँ इसका सीडी जो है प्रॉपर घूम रहा है, मैं कान लगा के सुन रहा हूँ, आपको हाथों से भी ऐसे पता चलेगा, थोड़ा वो पता चलता है कि घूम रहा है कुछ। तो इसको मैं ऐसे रख देता हूँ, उसके बाद इसका डेटा चेक करते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे सिस्टम में जो हमारा SSD है सी डी है, बाकी ई एफ जी एच ये जो है, ये जो है जो अभी मैंने हार्ड डिस्क लगाया है वो है। तो यहाँ पे हार्ड डिस्क जो है प्रॉपर तरीके से वर्क कर गया है। अगर मैं यहाँ पे कमांड में आप, आपको दिखाऊं तो कमांड में भी आप देख लीजिए हार्ड डिस्क दो कनेक्टेड हैं आपको।
तो यहाँ पर मैं अगर लिस्ट डिस्क करूँगा तो हमारे पास जितने भी डिस्क कनेक्टेड है यदि यहाँ पे दिख जाएगी तो आप देख सकते हैं डिस्क वन जो है वो नौ सौ इकतीस जी बी मतलब वन टी बी का हार्ड डिस्क है जो कि यहाँ पे वर्क कर रहा है, प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है, कोई समस्या नहीं, कोई हैंग की समस्या नहीं, सब कुछ यहाँ पे प्रॉपर दिख रहा है। तो यहाँ पे हम देखो यहाँ पे डेटा फॉर्मेट वगैरह की यहाँ पे बात करें तो पूरा डेटा है यहाँ पे। अगर इसमें गाने वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, अच्छा है, साउथ मूवी वगैरह भी है, तो ठीक है। अभी हार्ड एक हार्ड डिस्क repair करने मुझे सारा कुछ मिल गया है डिटेल। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आप कर सकते हैं।
तो दोस्तों हमारा हार्ड डिस्क तो repair हो गया है, आप भी इस प्रकार से कर सकते हैं। आप देख लीजिएगा पहले कोई कटा वगैरह तो नहीं है। और उसके बाद क्या है कि अगर कोई समस्या हो तो आप कमेंट कीजिएगा, उसका उत्तर मैं ज़रूर दूंगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।